Hello, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम जानने वाले हैं vivo v11 Pro के बारे में। दरअसल हमारे कस्टमर ने पूछा है, सर इसके बारे में बताओ, Vivo v11 Pro के बारे में, मेरा ringer वर्क नहीं कर रहा है, तो ये वीडियो उन्हीं के लिए बनाया हूँ मैं। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं। ringer, speaker, mic, हम तीनों चीज़ें कवर करेंगे इसमें। सबसे पहले आ जाते हैं हमारे ringer के पॉइंट पे। ये हमारे ringer के चार पॉइंट है, जैसा आप देख पा रहे होंगे, ये दो और ये दो। तो और ये ringer के चार पॉइंट कहाँ गए हमारे रजिस्टर्ड के थ्रू होते हुए ऑडियो आईसी में, रजिस्टर्ड के बाजू में कैपेसिटर भी लगे हुए, फिल्टर आप वो आपको वो भी चेक कर लेना है। तो ये ऑडियो आईसी में गए। ऑडियो आईसी को कनेक्शन कहाँ से मिल रहा है? एक मिल रहा है हमारा पावर आईसी से, ये वाली पावर आईसी से जो चार्जिंग का भी काम कर रही है, और एक मिल रहा है हमें बाकी के कनेक्शन हमारे आ रहे हैं सीपीयू से, यानी इसके अंदर ऑडियो कोटेक हमारे को आईसी दिख नहीं रही है ऐसी कोई कि वहाँ से सप्लाई है, डायरेक्ट हमारा सीपीयू काम कर रहा है। तो ये सीपीयू से कुछ पांच कनेक्शन आए हैं हमारे, और बाकी कनेक्शन जो है एक पावर से आया है, बाकी कनेक्शन ringer में गए दो। तो ringer में कनेक्शन किस साइड में गए वो भी मैं आपको बता देता ringer डब्बी लेके। ये दो कनेक्शन जो चार कनेक्शन आए थे हमारे वो यहाँ पे गए, ये वाले पॉइंट पे, दो यहाँ पे, दो यहाँ पे, ये कुछ इस तरीके का कनेक्शन है ringer के, आप ये चेक कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं हमारे माइक वाले पॉइंट पे। हमारे माइक के ये दो पॉइंट है मेन, और ये कनेक्शन माइक के हमारे पास से आए हुए ये वाली पावर आईसी से। देख लीजिए, ये वाली पावर आईसी से हमारे पास माइक के कनेक्शन आए हुए हैं। तो माइक के कनेक्शन हमारे यूएसबी चार्जिंग कनेक्टर में कहाँ गए हैं, वो गए हमारे यहाँ पे। ये देख लीजिए, दो कनेक्शन है और एक ग्राउंड रहता है, ग्राउंड तो आपको कहीं से भी लेना पड़ सकता है, ठीक है। ये दो कनेक्शन माइक के हमारे यहाँ ये वाले आए, सीडीसी और माइक वाला कनेक्शन जो दो है वो यहाँ पे आए हुए। तो ये आपको चेक कर लेने, शायद हो सकता है आपका पत्ता वगैरह ख़राब हो, ringer के केस में भी हो सकता है, माइक के केस में भी हो सकता है। तो ये आपको अच्छी तरीके से चेक कर लेना, माइक का कनेक्शन कुछ इस तरीके का है। अब आ जाते हैं हमारे ringer हो गया, माइक हो गया, बचा एयरपीस ऊपर वाला। ये ऊपर वाला जो एयरपीस जिस पे हम कॉलिंग टाइम बात करते हैं वो ये वाला speaker है। इसमें भी यहाँ रजिस्टर्ड के थ्रू होते हुए सीधा गया है हमारा सप्लाई पावर आईसी में। तो कुछ इस तरीके के कनेक्शन है ऑडियो सेक्शन के। अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं कोई और दूसरे मॉडल पे वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अगर आपने अभी तक के हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो चलिए अब मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.